हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तु स्टेडी बस, क्याट एक्जाम 23 में बई अब आपके बाश 75 डेज बचे हुए हैं इस समय जो स्ट्रेस लेवल है थोड़ा सा इंक्रीज होने लगता है बच्चों का डाउट होता है सरपताने अब एक्जाम हो पाएगा अग नहीं हो पाएगा वो भी थोड़ा सा नर्वस हो जाता है जिसने तयारी स्टार्ट ही नहीं करी वो सोचता है अब इतने टाइम में तो मैं कुछ करी नहीं सकता तो आज की वीडियो आपके लिए काफे इंपोर्टेंट है अगर आप सेल्फ स्टेडी कर रहे हो तो भी ये पूरा बुरा बुर भी कर सकते हो बड़ आपको डेडिकेशन और डिसिप्लीन यहां पर दिखाना पड़ेगा सो माइन इम इस सौरप कुठारी लेट्स स्टार्ट सबसे पहले आप यह समझो जो आपके माइन में क्वेश्चन है सर क्या यह पॉसिबल भी है तो आप एक सी समझो जब भी आप क ग्राइब करने के लिए आईडिल आपको 500 आर्स की पढ़ाई करनी पड़ते है ठीक है अब कुछ इसे होता है जो डेली 1-2 आर्स पढ़ते हैं कुछ डेली 2-3 आर्स पढ़ते हैं आपके सामने जो चैलेंज है वो यह है कि आपके बच्चे 75 देज इस 75 देज आपको पूरी शूरू कर रहे हो लेट से तो आप डेली 6-7 आर्स सीरियस स्टेडी स्कीमा बात कर रहा हूँ तो सीरियस पढ़ाई आपको करनी पढ़ेगी अगर आप एक ऐसे स्टुएंट हो जिसने थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है आपको रिविजिन करना है कुछ टॉपिक्स आते है कुछ नहीं आते तो आप डेली 3-4 आर डिवोट करने के लिए रेडी रहो इतने टाइम को डिवोट करने के बाद अब अच्छे से इसी साल अपने एकजाम को कर पाऊगे ठीक है तो माइनसेट पहले बनाओ और जब मैं 6-7 आर बोल रहा हूँ न ये एक दिन की बात नहीं बोल रहा हूँ बहुत सारे बच्चे क्या करते है डे 1, डे 2, डे 3 पे तो बहुत मेहनत के साथ पढ़ाई करेंगे फिर वो एक दिन लाग कर देंगे, एक दिन मैक्स देखने लग गए, एक दिन नेट्फलिक्स चलाने लग गए वो पूरा गुरा फोकस लूज हो जाता है, अभी आपके पास वो टाइम नहीं है फोकस लूज करने का, आपको अभी से एकदम 75 देज बिल्कुल कॉम्पैक्ट तरीके से पढ़ाई करनी है आप मान सकते हो यह बाई, एक तरह से 75 हार्ड चैलेंज है ठीक है, आपको हर दिन इतनी महनत करनी है, हर दिन आपको वरबल भी देना है आपको क्वांट भी करना, आपको LIDA भी करना है, अपना रिविजिन भी करना है तो एक एक चीज आप ये कमिटमेंट कर लो अपने आपसे किसार अगर मैं 75 देज डेडिकेट कर दूँ, तो क्या मेरे एक्जाम क्रैक हो सकता है तो अगर मैं आपको यहाँ पर एक चीज दूँ, कि क्या-क्या clarity आपको चाहिए, क्या-क्या चीज़े आपको करने है इस एक्जाम के लिए तो concepts आपको बिल्कुल clear होने चाहिए, Quants के, Verbal के, LIDA के हर एक concept पर आपने कम से कम 75 to 100 question प्राक्टिस करे होने चाहिए, हर एक topic का आपको revision भी करना है, revision किस तरह से होता है previous year के paper से होता है, mock से होता है, या फिर जो भी आपने पूरे हफ्ते में पढ़ा है उसका एक weekly revision करना है, then आपको sectional test करने है, आपको 25 कम से कम full length mocks करने चाहिए, exam से पहले, and last five years के जितने paper उनका हर एक slot का एक question आपको करना है, question यह है, sir क्या है 75 days में possible भी है, तो मैं आपको एक पूरा preference आपकी geometry को, fourth preference आपकी modern math को, and fifth preference आपकी number system को, LIDI के अगर मैं बात करूँ तो arrangement के आपको सारे के सारे topics हो गई, games set, tournament, critical power, logical games, wind diagrams, यह सारे important topics हैं, and DIA कभी भाई, 102 set आपके exam में आते हैं, तो उसकी भी हमें practice करनी है, verbal में जादर तो लोग गलतिया करते हैं, वो सिरफ और सिरफ RC practice करते हैं, लेकिन आपको यह समझना है, para jumbles, para completion, para summary, odd one out, यह topics आपके scoring areas हैं, आपके जो remaining questions होते हैं, RC के अलावा वो इनी topics आते हैं, और यह काफी जाद scoring होते हैं, तो आप काफी अच्छे से, यहाँ पे topics complete करो, तो बहुत अच्छा score कर पाओगे, अगर मैं आपको यहाँ पे एक analysis दूँ, तो आप last 5 years का data देख सकते हो, 99% है लाने के लिए last year 84 marks जेते हैं, out of 198, which is approximately 43-44% of the paper, correct? अगर आप CAT 21 की बात करोगे, तो 98 marks जेते हैं, out of 198, which is 50% of the exam, अगर आप CAT 20 की बात करोगे, तो 101 marks जेते हैं, out of 228, which is 44% of the exam, CAT 2019 में 156 marks जेते हैं, out of 300, which is 52% of the exam, and CAT 2018 में 154 out of 300, which is 51% of the exam, तो यहाँ पे आप यह समझ सकते हो, कि 50% papers सही करने पे, आप 99% अचीव कर सकते हो, आप एक चीज़ समझो, बहुत सर बच्चे को माइन में doubt होता है, सर मेरा यह topic नहीं आता, मुझे तो मैं exam crack ही नहीं सकता, सर मेरे से games and tournament नहीं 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 सकता, सर मेरे से geometry नहीं नहीं सकता, ऐसा नहीं है, अगर आपके एक दो topic week areas भी हैं, लेकिन आपने बाकी अदर topic में काफी अपनी strength बना रखी है, तो भी आप comfortably इस exam को crack कर सकते हूँ, इस data से आपको मैं यहीं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, अब अगर आप भाई खुद से करना चाहते हो well and good है, नहीं तो भी मैंने cat का final last crash code launch कर दिया 15 September से, जिसमें 75 days का एकदम sincere plan आपको पुरा पुरा दिखाने वाला हूँ, जिसमें हर दिन आपको 6-7 hours पढ़ाई करनी है, एक dedication के साथ एक तरीके से structured form में आपकी तयार होगी, इस course में आपको 150 hours के video lectures मिलेंगे, जिसमें सारे topic बिलकुल basic concept level से होगे, previous year के videos मिलेंगे, जो last 5-6 years के जितने भी slot हुए है, हर एक question आपको समझाये गया, कैसे exam condition में उसको solve करना है, तो आपको sectional test, topic wise test मिलेंगे, easy, moderate, advance, 24-7 doubt forum रहेगा, ताकि आपके जो doubts हैं, वो भी clear होते चले जाए, and 30 full nine marks, बहलाँ पूरा का पूरा, full budget preparation आपका basic से advance तक हो जाएगा, and वो भी एक sincere study plan के साथ, and इसका जो fees अवो करने लिए 5999 है, आप सबसे पहले planner देखो, कैसे आपको planner समझना है, इस course के अगर आपको demo lectures देखने है, तो demo lectures मैंने description में आपको सारे के सारे links प्रोवाइट कर दे है, पूरा पूरा quants कर वीजिन है, यह कुछ 8 hours की वीडियो है, इनको देखने माद आपको खुदी clarity मिल जाएगी, कि आपको चीज़े समझ में आरे हैं नहीं आरे है, अगर आपको आरे है, तो आप complete course जोईन कर सकते हो, और इस course की help से अपने पूरी preparation को एक structure दे सकते हो, एक direction दे सकते हो, ठीक है, अगर आप खुछ से भी तयारी कर रहे हैं, तो बिल्कुल hopeless नहीं होना है, आपके सामने ये पूरा plan है, जो भी आप reference betale follow कर रहे हो, उस reference betale को यूज़ करके, इस order में अपनी पूरी तयारी को complete कर सकते हो, तो 15 September से मैंने ये plan बनाया है, जिसमें आप सबसे पहले cat mock 1 लिखोगे, जिसमें आपको एक analysis मिल जाएगा, कि आप currently कहाँ stand करते हो, कितना आपको better करना है, Day 2 पे अगर आप देखोगे, आपको speed mask का video lecture देखना है, इधर से आपको RC concept video देखना है, ठीक है, आप around 3 hours के videos देखोगे यहाँ पे, उसके बाद आप अपने portal पे जाके topic wise test की practice करोगे additional 3 hours, ताकि हर एक topic बहाँ की command बनते रहे, तो 3 hours of videos followed by 3 hours of practice, यह हमारा basic rule है जो हम follow करने वाले हैं, इसी को follow करके आप देखोगे, पूरा का पूरा syllabus भी हो जाएगा, आपके previous year paper भी हो जाएगे, आपके जो important topic से वो भी हो जाएगे, and आपके mocks, analysis, हर एक चीज इस planner में मैंने cover up करी है, then आप यहाँ पे averages का video lecture देखोगे, portal पे जाके इसके test की practice करोगे, इधर आप root words का video lecture देखोगे, मैंने आपको vocabulary के edition lecture यहाँ पे दिये हैं, ताकि RC and जो non-archive topic होते है, para summary, para completion, यह सब आप अच्छे से कर पाओ, then उसके लाद यहाँ पे percentages का video lecture देखोगे, इधर circular arrangement का video lecture, इधर RC video one देखना है, और इस तरह से आप देखोगे, मैंने पूरा यहाँ पे आपको arithmetic कराया है, हर अफते मैंने आपको एक दिन दिया, weekly revision के लिए, हर 5-6 दिन में, ताकि पूरे अफते में जो भी आपने पढ़ा है, उसका आप revision कर पाओ, और वहाँ पे आप एक mock भी लिखोगे, ठीक है, तो आपका क्या होगा, कोई भी अगर backlog रहेगे, वो cover up कर लोगे, mock लिखोगे, तो आपको अपनी performance evaluate होती देगी, कितना आप यहाँ पे improve कर पा रहे हो, ठीक है, देन इसके बाद अगर आप देखोगे, तो TSD के जो video lecture है, वो देखोगे, इदर आपके LR के video lecture चल रहे है, इदर आपका RC का practice चल रहे है, देन आपके यहाँ पे geometry section स्टार्ट होगे, आपका पूरा advanced LR यहाँ पे चल रहे है, और हर अफ़ते आप भी एक दिन निकाल रहे हो weekly revision के लिए, और इधर जो आपके topics हैं, वो पूरे बरे RC की अच्छे level पर practice हो रहे है, तो आपके vocabulary बिल्ड हो रही है, ताकि verbal ability जब आगे आप करोगे, तो वो आप comfortably कर पाओ, geometric बाद आप यहाँ पे देखोगे, पूरे बरे algebra के आप वीडियो lectures देखोगे, इधर आपका पूरा DI चल रहा है, क्योंकि अब आपने arithmetic कर लिया है, तो आप DI comfortably कर पाओगे, इधर आपने अब जब vocabulary बेटर कर लिया है, तो RC के साथ, जो non-archive topics है, jumble sentences, MCQ, इन सब के वीडियो lectures देखोगे, और पोर्टल पे practice करते चलोगे, ठीक है, अगर आप यहाँ पे देखोगे, इस planner के according, within 43 days आपका पूरा syllabus basics लेकर advance तक खतम हो जा रहा है, और इसके बाद हमारा miscellaneous lecture, revision lecture स्टार्ट हो जाएंगे, तो within 43 days आप पूरा syllabus एक बारी, बिल्कुर basics से advance तक कर लोगे, along with revision and along with seven mocks, ठीक है, उसके बाद हमारा next step क्या है, आपको मैंने एक folder प्रवाइड के miscellaneous lecture, वहाँ प आर और verbal में आपको sectional test करने है, ताकि आप अपनी speed को better कर पाओ, कौन सा RC करना है, कौन सा छोडना है, कौन सा LIDA का set pick करना है, कौन सा leave करना है, वह सारी चीज़े आप यहाँ पे समझ पाओगे, उसके बाद आप यहाँ पे देखो, जब के miscellaneous lecture और sectional test खतम हो गए है, अब हमें final round of revision करना है, जिसमें हम last 5 years के जितने papers हैं, उनके videos देखेंगे, तो मैंने आपको क्या किया, cat 22, 21, 20, 19, 18, 17, इन सब के previous year में जितने भी slot थे, slot 1, slot 2, एक एक question आपको यहाँ पे solve करके दे दिया है, वो भी quant, LIDA, verbal, अलग-अलग, ताकि आपको यह पता चल पाएं, कि exam condition में पूरे section को कैसे deal करना था, कौन-कौन से questions आपको करने थे, exam condition में कैसे उस question को जल्दी कर सकते थे, वो सारे वीडियो जब आप देख लोगे, तो आपके previous year के सारे paper and आपका final round of revision भी complete होगे, इसके साथ आपके mocks चल रहे हैं, फिर आप बही 5 mocks और लिखोगे, 25 mocks आप complete हो जाएंगे, आप additional mocks देना चाते हो, तो 30 तक भी दे सकते हो, then आप last के 2-3 days जो अपना revision करोगे, final revision, यहाँ पर relax करोगे, को important formula उनको देख लोगे, and 26 November के लिए, आप exam ready हो जाओगे, तो अगर आपने plan देखा है, तो इस plan में सारे के सारे lecture बिलकुल basic से है, portal पर जाके आ अगर आप 6 hours देने के लिए तयार हो, 7 hours देने के लिए तयार हो, तो within 75 days, आप around 450 से 500 hours की study कर लोगे, and that is more than enough to crack this exam, तो लेकिन point वही है, जो मैं बार-बार बोल रहा हूँ, कि mind में fit कर लोगे, आपको यह plan अगर follow करना है न, तो आपको हर दिन 6 hours dedicated देने ही देने पड़ेंगे कोई यहाँ पे gap का option नहीं है, कोई आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, आप off track हो जाओ, अब 75 days एकदम लगके 100% sincerity के साथ, अगर आप तयारी करते हो, तो चाहे आप 0 से start कर रहे हो, चाहे आप off track हो गए हो बीच में, आप इस plan की health से अपना पूरा syllabus complete करके, cat में अपने score को maximize कर आते हैं कि आपको पता है, to the point यह lectures मुझे करने हैं, वो lectures आप देखोगा, and you are good to go for your exam, ठीक है, तो 150 hours की video lectures, previous year paper के videos, sectional test, topic test, 24-7 doubt forum, 30 full-land mocks, हर चीज़ आपको provide हो रहे हैं, fees मैं आपको बता चुका हूँ, 5999 fees है, जिसमें आप enroll कर सकते हो, अगर आप एक SS student हो, जो केता है, मुझे topics तो आते हैं, मुझे सिरफ आप test series दे दो, ठीक है, अगर आप crash code लेतो हो, तो test series आपको नहीं लेनी, आपको वो साथ में provide होगी, लेकिन अगर आप सिरफ test series लेना चाहते हो, तो वो भी हमारी available है, जिसमें आपको 13 national level full-land mocks मिलेंगे, and आपको 24 sexual test मिलेंगे, 8 verbal, 8 qu IDAK, and आपको 6 यहाँ पे, all slot के paper मिलेंगे, जिसमें बहुत sincere तरीके से आप अपने paper को कर सकते हो, and यह सारे के सारे paper आपको mock की form में मिलेंगे, तो एक तरह से additional practice आपकी यहाँ पे हो जाएगी, topic-wise test आपको मिलेंगे, हर एक topic का easy, moderate, advance, हर एक question का detailed analysis and solution आपके सामने आएगा, and complete analysis आपको यहाँ पे मिल पाएगा, पूर एक बोरे test series का जो fees that is 1500 rupees, वो पे हमारी website से enroll कर सकते हो, तो I hope आपको यह planner helpful लगा होगा, आपको एक crash course help करेगा, start हो रहा है 15th of September से, आप इस plan को अपने according modify भी कर सकते हो, change भी कर सकते हो, हम आपको यह पूरा planner send कर देते हैं, इसको आ आप एक benchmark की तरह follow करोगे, तो within 75 days, हर दिन 6 hours अगर आप लगाते हो, तो definitely आप इस exam में अपने score को maximize कर पाऊगे, अपनी preparation को लेके confident हो पाऊगे, लेकिन मैं पहले आपको recommend करूँगा, कि आप demo lecture देखो, जो नीचे मैंने आपको description प्रोवाइट की है, अगर आपको समझ में आता है, तो फिर आप इस course में enroll कर सकते हैं, ठीक है, कोई और doubt या question हो, तो इस number पर आप WhatsApp कर सकते हो, 99589-3705 पे, otherwise आप website पर जाके भी directly enroll कर सकते हैं, so all the ways, thank you so much and take care.